ओलंपिक मेडल विजेता Lovlina Borgohain ने बड़ा आरोप लगाया है। दरअसल उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि आज मैं बहुत दुख के साथ कह रही हूं कि मेरे साथ बहुत हैरेसमेंट हो रहा है। हर बार मेरे कोच जिन्होंने मुझे ओलंपिक में मेडल लाने में मदद की, उन्हें बार-बार हटाकर मेरे ट्रेनिंग प्रोसेस और कंपटीशन में हमेशा हैरेसमेंट किया जाता है। लवलीना ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि आज मैं बड़े दुख के साथ कहती हूं कि मेरे साथ बहुत हैरेसमेंट हो रहा है। जिस कोच ने मुझे ओलंपिक में मेडल जीतने में मदद की, उन्हें बार-बार हटा दिया जा रहा है। इससे मेरे ट्रेनिंग प्रोसेस पर बुरा असर है। इंग्लैंड आने से पहले भी मुझे अपने कोच के साथ ट्रेनिंग करने में बहुत मुश्किल आई। बार-बार हाथ जोड़कर मिन्नत करने के बावजूद बहुत देर से उन्हें ज्वाइन कराया जाता है। मुझे ट्रेनिंग में बहुत परेशानी उठानी पड़ती है और Mental Harassment तो होता ही है। अभी तक मेरी कोच संध्या को कॉमनवेल्थ गेम्स विलेज के बाहर रखा गया है, उन्हें एंट्री नहीं मिल रही है। ऐसा तब हो रहा है जब कॉमनवेल्थ गेम्स में मेरे मुकाबले शुरू होने में आठ दिन ही बचे हैं। मेरे दूसरे कोच को भी वापस भारत भेज दिया गया है। मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं कैसे फोकस करूं। इसी के कारण पिछली वर्ल्ड चैंपियनशिप में भी मेरा परफॉर्मेंस खराब हुआ था। अब राजनीति के कारण मैं कॉमनवेल्थ भी खराब नहीं करना चाहती हूं। आशा करती हूं मैं मेरे देश के लिए इस राजनीति को तोड़कर मेडल ला पाऊं। जय हिंद। वहीं खबरों के मुताबिक Boxing Federation ऑफ इंडिया ने कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए खिलाड़ियों और स्टाफ की जो लिस्ट 6 जुलाई को पहली बार भेजी थी, उसमें लवलीना के कोच संध्या का नाम नहीं था। वहीं 18 जुलाई को भी फेडरेशन की ओर से अपडेटेड लिस्ट भेजी गई थी, उसमें भी उनके कोच का नाम नहीं था। लवलीना की ओर से बार-बार डिमांड किए जाने के बाद संध्या का नाम स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को भेजा गया, जिसके बाद कोच के जाने पर साई ने हरी झंडी दी। फिलहाल लवलीना के सनसनीखेज आरोप के बाद कहा जा रहा है कि उनके कोच संध्या गुरुंग को भारतीय दल में शामिल कर लिया गया है। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता संध्या नेशनल कैंप में सहायक कोच भूमिका में है और Lovlina Borgohain का मार्गदर्शन कर रही हैं। वहीं इस पूरे मामले पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि Lovlina Borgohain हमारे देश की शान है, उन्हें हर लिहाज से समर्थन और मदद मिलनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि सरकार इस पूरे मामले पर एक्शन जरूर लेगी। आपको बता दें कि भारतीय महिला मुक्केबाज Lovlina Borgohain ने 2018 के विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप और 2019 के विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इसके बाद उन्होंने 2020 Tokyo Olympic में भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीतकर खूब नाम कमाया था। बॉक्सर विजेंद्र कुमार और एमसी मैरी कॉम के बाद बॉक्सिंग में भारत के लिए ओलंपिक मेडल जीतने वाली वह तीसरी भारतीय और दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।